तो यार जो जो न्यू आया है मेरे इस चैनल पे तो उससे रिक्वेस्ट है यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल के आइकन पर क्लिक कर लो ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
आज हम देखेंगे कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना कैसे और किन किन पदार्थों या तत्वों से हुई है। तो भूवैज्ञानिकों द्वारा अब तक आंतरिक संरचना का अनुमान दो प्रकार से लगाया गया है। पहला प्राकृतिक स्रोत द्वारा, जिनमें ज्वालामुखी उद्गार, और दूसरा भूकंप विज्ञान आता है। और इसका कृत्रिम स्रोत जो है घनत्व, दाब और ताप द्वारा इसकी आंतरिक संरचना का पता लगाया जाता है। कृत्रिम स्रोतों से भूवैज्ञानिकों ने यह जाना कि पृथ्वी की सतह से यदि कोर की तरफ बढ़ा जाए तो प्रति 32 मीटर पर एक डिग्री ताप की वृद्धि हो जाती है। ऑस्ट्रिया के महान भूवैज्ञानिक स्वेस ने पृथ्वी की आंतरिक संरचना को तीन भागों में बताया था, जो था सीमा, सियाल और नीफे। तो आज हम लोग सीमा, सियाल और नीफे के बारे में विस्तार पूर्वक देखते हैं। पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत को भूपर्पटी कहते हैं। इसको अन्य नामों से भी जाना जाता है, जो कि है क्रस्ट, लिथोस्फीयर और सियाल। भूपर्पटी को सियाल इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें सिलिका और एल्युमिनियम की मात्रा अधिक पाई जाती है। भूपर्पटी का जो घनत्व होता है वह दो दशमलव सात पाँच से दो दशमलव नौ जीरो होता है। भूपर्पटी का आयतन पूरे पृथ्वी के तुलना में दशमलव पाँच परसेंट के बराबर है। इसमें सबसे अधिक मात्रा में ऑक्सीजन तत्व पाया जाता है, जिसकी मात्रा छियालीस दशमलव छः जीरो परसेंट है। उसके बाद दूसरे नंबर पर सिलिका सत्ताईस दशमलव सात दो परसेंट और तीसरे नंबर पर एल्युमिनियम आठ दशमलव एक तीन परसेंट होता है। इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि भूपर्पटी का संरचना और निर्माण कैसे हुआ है। भूपर्पटी के निचले भाग को मैंटल कहते हैं। मैंटल को अन्य नाम से भी जाना जाता है, जैसे pyrosphere, white of the earth और सीमा। इसे सीमा इसलिए कहते हैं क्योंकि मैंटल में सिलिका और मैग्नीशियम की मात्रा अधिक पाई जाती है। सीमा का घनत्व दो दशमलव नौ जीरो से चार दशमलव सात पाँच होता है और इसका आयतन पृथ्वी की तुलना में तिरासी परसेंट होता है, जबकि इसका द्रव्यमान पृथ्वी की तुलना में सड़सठ परसेंट होता है। मैंटल की मोटाई 2900 किलोमीटर होती है। इसमें जो है तत्वों में सिलिका और मैग्नीशियम की प्रधानता सबसे अधिक होती है। हमने देखा कि मैंटल की संरचना कैसे हुई है।
अब हम क्रोड के बारे में देखते हैं। तो मैंटल के निचले भाग को क्रोड कहते हैं। इसको अन्य नामों से भी जाना जाता है, बैरोस्फीयर, कोर या नीफे कह सकते हैं। नीफे इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें निकिल और लोहे की मात्रा अधिक पाई जाती है। इसका घनत्व ग्यारह से तेरह होता है, जबकि इसका आयतन जो होता है पृथ्वी की तुलना में सोलह परसेंट होता है। यह ठोस रूप में मौजूद होता है। हमने देखा कि ऑस्ट्रिया के जो स्विस भूवैज्ञानिक थे उन्होंने पृथ्वी की आंतरिक संरचना को तीन परतों में यानी कि तीन भागों में बांटे थे, जो था सियाल, सीमा और नीफे। भूवैज्ञानिकों ने सियाल और सीमा के जो बीच का स्थान है उसका नाम मोहबिसक असंबद्धता और सीमा और नीफे के बीच जो स्थान है उसका नाम गुटेनबर्ग रखा। फिर उन्होंने पाया कि सियाल जो है दो भागों में बटी है और इन दोनों भागों के बीच का स्थान का नाम उन्होंने कोनराड असंबद्धता रखा। इसी प्रकार सीमा को दो भागों में बांटने वाली स्थान का नाम रेपटी असंबद्धता तथा नीफे को दो भागों में बांटने वाली स्थान का नाम लेहमैन असंबद्धता रखा गया। तो हम लोगों ने देखा कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना कैसे हुई है।